Weekend ka vaar का शूट खत्म हो चुका है यहाँ पर और जिसका एविक्शन हुआ है उनका नाम है रिंकू धवन। जी हाँ, 4 लोग नॉमिनेट हुए थे और सबसे कम वोट यहाँ पर रिंकू धवन को मिले हैं। ये मैंने पिछली वीडियो में बता दिया था। उसके साथ ही अभिषेक कुमार को अच्छी खासी डांट पड़ती है। ईशा मालवीय और समर्थ जुरेल को यहाँ पर तारीफ करते हैं और कहते हैं कि आप लोगों को प्रवोक करते हो और सामने से जब ईशा यहाँ पर बोलती है तो आप वहाँ पर सिंपैथी कार्ड खेलते हो अभिषेक, उनको कहा है। यहाँ पर Weekend ka vaar पर जो मुनव्वर फारूकी को एक्सपोज किया गया था उस पर भी सलमान खान ने बोला है। सलमान खान ने यहाँ पर एक्सपोज किया है अब आयशा खान को। जी हाँ, आयशा खान को अब उन्होंने डांट लगाई है, अच्छी खासी फटकार लगाई है। और सलमान खान ने कहा है कि आप सिर्फ अपने फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए आई थी, आपको कोई मतलब नहीं है रिश्तों का। मुनव्वर फारूकी के साथ आपने एक झूठा रिश्ता बनाया और सिर्फ आप अपने फॉलोअर्स का ध्यान रखती है। इसके बाद यहाँ पर आयशा खान काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाती है, रोने भी लगती है यहाँ पर, और ये सब होता है सलमान खान के सामने। और जो चैलेंज लगा था Anurag डोभाल और रिंकू धवन के बीच में, वो चैलेंज जीत चुके हैं Anurag डोभाल। यानी कि मैं बता दूं आपको, चैलेंज था कि कौन पहले घर से बेघर होगा, यानी कौन पहले एविक्ट होगा। ये चैलेंज दिया था रिंकू धवन ने Anurag डोभाल को और अब रिंकू धवन घर से बेघर हो गई है तो चैलेंज जीत गए UK07 rider. और हमेशा की तरह यहाँ पर bigg boss के मेकर्स ने यहाँ पर खेल खेला है। सलमान खान ने हमेशा की तरह तारीफ करते हुए नजर आए हैं। किसकी? यहाँ पर मन्नारा चोपड़ा की तारीफ करते हुए आए हैं और कहा है कि आप बहुत अच्छा गेम खेल रहे हो, बाकियों की तरह बनावटी रिश्ते नहीं बना रही हो। मुनव्वर फारूकी से बोलते हैं सलमान खान कि आप स्टैंड अप कॉमेडियन हो और स्टैंड अप कॉमेडियन में तो काफ़ी ज़्यादा बोलते हो, लेकिन जब आयशा खान ने आपको एक्सपोज किया और आप पर आरोप लगाए तो आपने एक शब्द भी नहीं बोला। ये सलमान खान बोलते हुए नजर आए हैं मुनव्वर फारूकी के सामने। ये एपिसोड आज आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर और जियो सिनेमा पर आप देख सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डांट तो लगाई गई है यहाँ पर आयशा खान को, और आयशा खान को यहाँ पर बेहोश भी होना पड़ा। जी हाँ, बेहोश हो गई है आयशा खान और उनको मेडिकल रूम में ले जाया गया। मैं बता दूँ काफ़ी ज़्यादा रोने लगी थी वो, और रोने के साथ ही जब सलमान खान डांट लगा रहे थे तो वो अचानक बेहोश भी हो गई थी। बाहर से मेडिकल टीम जो डॉक्टर्स आए और उनको लेकर गए हैं। आपको बता दूं उनकी तबीयत अभी ठीक है और उनको लाया गया है वापस। यहाँ पर मुनव्वर फारूकी और जो मन्नारा चोपड़ा है बिग बॉस की फेवरेट, उनकी भी मुद्दा जो हुआ था मुनव्वर ने ग्लास तोड़ा था, दोनों की लड़ाई हुई थी, वो मुद्दा भी उठाया गया है। यहाँ पर रिंकू धवन का एविक्शन हुआ है। 10 हफ्तों से बचाया जा रहा था रिंकू धवन को और ये सच सामने आ चुका है। जनता के मिनिमम गारंटी के कारण उनको बार बार बचाया गया था, लेकिन अब और नहीं, उनको एविक्ट कर दिया गया है। 10वां वीक्स उनका पूरा हो चुका है यहाँ पर। तो आपका फेवरेट कंटेस्टेंट कौन है bigg boss 17 में, कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।